नमस्कार दोस्तो, कैसे हैं आप लोग, आता करते हैं कि आप लोग खुस होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने इपने जिन्दगी में मस्त होंगे तो चलिए आप सबी को इस ब्लोग्स में हम लोग आज कुछ अलग's चीज बना रहे हैं आज बताएं क्या बना रेहे हैं। आज हम लोग चिकन बना रहे हैं। चलिए आप सभी को दिखाते हैं। इस तरह से चिकन बनाएंगे और चलिए आप सभी को दिखाते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों चिकन हम लोग बना डाल दिये हैं कड़ाई में और मम्मी भूंज रही है और इधर पूरा अधिल मसाला गड़ा लगा के भूंजा रहा है मसेला अगरने डाले हैं बटा भी भूंजे अभी भूंज रहे हैं तेल लगा तेल उगरा से तो देख सकते हैं आज हम लोग को तो पूरा मजा लगेगा खाने के लिए क्योंकि आज हम लोग बहुत दिन बाद चिकन खरीद के लाए हैं और आज बना रहे हैं तो दोस्तो वीडियो के एंड तक देखिएगा हम लोग बहुत अच्छा बनाएंगे चिकन और आज बहुत अजिब होने वाल है क्योंकि आज हम लोग इतना दिन बाद चिकन लाए हैं कुछ मजा ही लगेगा खाने में तो चलिए आप सभी को और सब चीज दिखाते हैं आप लोग को तो वीडियो के एंड तक बने रहे हैंगा दोस्तो देख सकते हैं दोस्तो मसाला डाल दी मम्मी तो इस तरह मसाला डाल दी कोंची डाल रहे हैं यूला हर्दी हर्दी डाल रहे हैं मम्मी इसको भी चलाना होगा है तुछ देख सकते हैं अभी भूझ रही है और सेंट भी बहुत अच्छा आ रहा है बोल रहे है कि सेंट Rोशील ढसा 근데 क्या बन रहा है हम लोग काज्शी कली तो देख सकते हैं इधर ममी आज हम लोग का पेटवर खाना खाएंगे हो बोल रही है ममी तो देखते हैं किस तरह ममी बनाती है तो दोस्तों देख सकते हैं पूरा अगदम मसाला तरकड़ी लगा के हम लोग का भूंजा रहा है देख सकते हैं पूरा मस्त अगदम देख सकते हैं चिकन दिखाये तनी उठाके देख सकते हैं कितना अगदम लट पट्टी ममी बना दिये रगदम पूरा दिख रहा है मस्त अगदम तो दोस्तों देख सकते हैं पानी डाल चुकी है थोड़ा पानी दे दिये हैं तो अभी किस तरह से बनता देखते हैं तो इसको ढग दिये हैं अभी तो दोस्तों इसको उगार दिये हैं अभी तो देख सकते हैं बन चुका है हम लोग का और पानी डाले थे तो थोड़ा सोख गिया है देख सकते हैं तो इसको अभी जोर डालना है किस ने उतारना है पता नहीं पूछना होगा तो देख रहा जोर नहीं डालना है उसके बार में उतार देंगे तो दोस्तों देख सकते हैं उधा उगा रहे हैं इसको और देखते हैं कि कितना मतलब जौर सौक गिया है है हम लोग का चिकन बन गया है उतार देंगे तो अभी इसको उतारेंगे और ठाली में बाटेंगे और अभी खाएंगे तो देख सकते हम लोग इतना सा जोर किये हैं और इतना अभी स्वादिष्ट बना है धन्या पत्ता तो नहीं डालें लेकिन देखें उतार दियें बन चुका है और इसको अभी बाटेंगे और चावल ठीक है चावल भी ज्यादा नहीं है ठीके बाट चावल खा लेंगे इतना सा और इधर चिकन है और उधर इतना सा बचा है इधर तीन जनका तीन गो ठाली में खाने के लिए बैट चुके हैं तो चलिए दिखाते हैं बेक केमरा से यूँकि मेरे पास अस्टेन नहीं है तो देख सकते हैं दोस्तों हम लोग खाने के लिए बैट गये हैं यह पापा का ठाली है यह मम्मी का ठाली और उधर अला मेरा तो तो देख सकते हैं हम लोग खाने के लिए बैठ चुके हैं देख सकते हैं ये मेरा थाली है ये मम्मी का थाली है ये पिताजी का थाली है और बैठल हैं दोनों पिताजी मम्मी तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं समाप करते हैं वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सेर कर द झाल झाल